So hello friends welcome back to another video दोस्तो आज है फर्वरी 6 और आज market gap up open हुए और gap up open होने के बार में market ने एक parallel channel का फॉर्म सो किया और मैं इस channel के breakout या breakdown पे अपनी position set करूँगा So let's wait देखते हैं अभी क्या होता है आगे A few minutes later Market ने parallel channel का breakdown किया And this breakdown पे मैं अपनी put side की position set करूँगा यहाँ पे जो risk reward ratio रहने वाला है वो 1-3 का रहेगा जहाँ पे जो previous candle का high है 14 point का यहाँ पे मेरा SL आ रहा है And यहाँ पे 40-42 point तक का मेरा target रहेगा And trade मेरे फ्यवर में चलना है start कर दिया है तो देखते हैं इस state में मेरा target हीट होता है या मेरा SL होता है तो यहाँ पे मेरा target कंप्लीट हो गया और मैं इस state से एक जीट कर रहा हूँ And यहाँ पे इस state को में आगे इस ट्रेल इसले नहीं करा हूँ क्योंकि bank nishti में देखा जा तो previous swing पे एक support है तो यहाँ पे हो सकता है market reverse भी आ सकता है तो इसले मैं कोई risk लेना नहीं चाहता हूँ Trade में मुझे 1100 रुपे का profit हुआ है Market ने उसी candle से rejection लेके वापस पूरा market reverse हो गया है अगर इस trade को मैं hold करता तो इस trade में मुझे profit के जगा loss बुक करना पड़ता और आपको अगर यह वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक करके चैनल सस्क्राइब कर लो मिलते हैं नए वीडियो में